Good day to all of you. अब तक की सभी क्लासों में आपने स्टैंडर्ड टूल के ऑप्शन और फाइल के कुछ ऑप्शन के बारे में सीखा था, जो पिछली क्लास में पढ़ाया गया था। वह याद है या नहीं? इस क्लास को शुरू करने से पहले कुछ कुछ प्रश्न पूछ लेते हैं। क्या आप बता सकते हैं राइटर की फ़ाइल को शॉर्टकट तरीके से कैसे ओपन करते हैं? राइटर की फ़ाइल को ओपन करने के लिए सबसे पहले रन कमांड बॉक्स को ओपन करेंगे, उसके बाद उसमें एस राइटर लिखेंगे और लास्ट में ओके बटन पर क्लिक करेंगे, जिससे राइटर की फ़ाइल ओपन हो जाएगी। क्या आप बता सकते हैं स्टैंडर्ड टूल बार को कैसे हाइड करते हैं? शॉर्टकट तरीके से हाइड करने के लिए स्टैंडर्ड टूल बार के राइट साइड में ड्रॉप डाउन बटन पर क्लिक करें और एक बॉक्स ओपन होगा। उस बॉक्स में क्लोज पर क्लिक करें, जिससे स्टैंडर्ड टूल बार हाइड हो जाएगा। आप चाहें तो व्यू मेनू पर क्लिक करके टूल बार ऑप्शन में जाकर भी हाइड कर सकते हैं। क्या आप जानते हैं फाइंड और रिप्लेस से क्या होता है? फाइंड से आप पेज या पैराग्राफ में किसी वर्ड या लेटर को ढूंढ सकते हैं। इसके लिए आपको सर्च बॉक्स में उस वर्ड को टाइप करना होता है जिसे आप ढूंढना चाहते हैं, और रिप्लेस की मदद से आप फाइंड किए हुए वर्ड या लेटर को बदल सकते हैं। क्या आप बता सकते हैं फाइंड और रिप्लेस में मैच केस का उपयोग क्यों करते हैं? फाइंड और रिप्लेस में मैच केस की मदद से आप बिल्कुल उसी के जैसे लिए हुए वर्ड को ढूंढ सकते हैं, क्योंकि अगर आप मैच केस को सेलेक्ट कर लेंगे और फिर उसे स्मॉल लेटर में टाइप करके ढूंढेंगे तो वह उसे फाइंड नहीं करेगा। क्या आप बता सकते हैं फाइंड और रिप्लेस में होल नंबर ओनली ऑप्शन का उपयोग क्यों करते हैं? फाइंड और रिप्लेस में होल नंबर ओनली ऑप्शन का उपयोग इसलिए करते हैं क्योंकि इससे ऑप्शन से केवल जो पूरे वर्ड होंगे उन्हीं को सेलेक्ट करेगा, ना कि किसी एक लेटर को। क्या आप जानते हैं नेविगेटर से क्या होता है? नेविगेटर से आप यह जान सकते हैं कि आपके फाइल पर क्या-क्या एक्टिव है। उदाहरण के लिए मान लीजिए आपने कुछ पिक्चर इंसर्ट किया है और आप जानना चाहते हैं कि कितने पिक्चर हैं, तो नेविगेटर की मदद से जान सकते हैं। इसी प्रकार से टेबल, इमेज, हाइपरलिंक सेक्शन इत्यादि को देख सकते हैं, उनकी काउंटिंग कर सकते हैं। सबसे पहले अपने कंप्यूटर को ऑन करें और फिर राइटर की फाइल को ओपन करें।
आइए आज की क्लास को शुरू करते हैं। आइए जानते हैं आज की क्लास में आप क्या सीखेंगे। आज की क्लास में एडिट और व्यू मेनू के कुछ ऑप्शन के बारे में सीखेंगे। वह कुछ इस प्रकार से हैं। Paste special, selection mode, changes, auto text, fields, field shading, navigator और साइड बार के बारे में सीखेंगे। अब सामने दिए गए पैराग्राफ को टाइप करें। क्या आपने पैराग्राफ को टाइप कर लिया है? आइए अब एडिट के पेस्ट स्पेशल विकल्प के बारे में सीखते हैं। क्या आप जानते हैं पेस्ट स्पेशल विकल्प का उपयोग क्यों करते हैं? पेस्ट स्पेशल की मदद से आप अलग-अलग तरीके से अपने टेक्स्ट को पेस्ट कर सकते हैं। मान लीजिए आपने कुछ पैराग्राफ लिखा और उसमें कुछ फॉर्मेटिंग की हुई है। अगर आप चाहते हैं जो फॉर्मेटेड टेक्स्ट है आप उसी को कॉपी या पेस्ट करना चाहते हैं तो इसके लिए आप स्पेशल पेस्ट का उपयोग करेंगे। इसी प्रकार से आप चाहें तो सिर्फ अनफॉर्मेटेड को भी कॉपी पेस्ट कर सकते हैं। आइए वीडियो को देखकर सीखते हैं पेस्ट स्पेशल का उपयोग कैसे करते हैं। आइए वीडियो को देखकर सीखते हैं कि पेस्ट स्पेशल विकल्प का उपयोग कैसे करते हैं। जैसे कि आपको वीडियो में दिखाया जा रहा है, पेस्ट स्पेशल के लिए आप सभी किसी लाइन या पैराग्राफ को सेलेक्ट करें, उसकी फॉर्मेटिंग को कर लें, कलर चेंज कर लें, अंडरलाइन कर लें, जैसे कि आपको वीडियो में दिखाया वीडियो में दिखाया जा रहा है। उसके बाद एडिट लिखे हुए विकल्प पर जाएं, फिर कॉपी को सेलेक्ट कर लें, फिर जहाँ पे पेस्ट करना है वहाँ पे अपने पॉइंटर को रखें, एडिट पे जाके पेस्ट स्पेशल विकल्प को सेलेक्ट करें और उसमें से अनफॉर्मेटेड टेक्स्ट को सेलेक्ट कर लें और फिर ओके कर दें। तो देखें कि आपका वह जिस जिसे आपने सेलेक्ट करके कॉपी पेस्ट किया था उसमें कुछ फॉर्मेटिंग थे, वह अब पेस्ट में फॉर्मेटिंग नहीं आ रहे हैं, जैसे कि आपको वीडियो में दिखाया जा रहा है। फिर दोबारा से इसे सेलेक्ट कर लें, जैसे कि आपको वीडियो में दिखाया जा रहा है। एडिट पे जाएँ, फिर कॉपी को सेलेक्ट कर लें। एडिट पे जाएँ, पेस्ट स्पेशल सेलेक्ट कर लें। फिर आप फॉर्मेटेड टेक्स्ट को सेलेक्ट कर लें, ओके कर दें, जैसे कि आपको वीडियो में दिखाया जा रहा है, और पेस्ट कर दें। यहाँ पे देख रहे होंगे कि सेम वैसे ही आ गया, पेस्ट हो गया। इस तरह से आप पेस्ट स्पेशल का उपयोग कर सकते हैं। आइए अब एडिट मेनू के सिलेक्शन मोड ऑप्शन के बारे में सीखें। क्या आप बता सकते हैं सिलेक्शन मोड ऑप्शन का उपयोग क्यों करते हैं? सिलेक्शन मोड ऑप्शन में आपके पास दो विकल्प होते हैं, पहला स्टैंडर्ड, दूसरा block area. Standard selection line पे सेलेक्ट करता है और ब्लॉक एरिया जहां पर आप पॉइंटर लेके जाएंगे सिर्फ वहीं तक सेलेक्ट करेगा। आइए वीडियो को देखकर सीखते हैं सिलेक्शन मोड का उपयोग कैसे करते हैं। आइए वीडियो को देखकर सीखते हैं कि सिलेक्शन मोड का उपयोग कैसे करते हैं। इसके लिए आप सभी एडिट मेनू बार के ऑप्शन पे जाएं, वहां पे सिलेक्शन मोड को सेलेक्ट करें। पहले वाले विकल्प को सेलेक्ट कर लें जैसे कि वीडियो में दिखाया जा रहा है। उसके बाद ऐसे नीचे की तरफ सेलेक्ट करें, देखें कि उसके ठीक नीचे की तरफ ही सेलेक्ट हो रहा है। तो इस तरह से आप सिलेक्शन मोड का उपयोग करेंगे। चेंज करना है दोबारा से एडिट पे जाएं, सिलेक्शन मोड, ब्लॉक एरिया या स्टैंडर्ड को सेलेक्ट करें। जैसे कि आपको वीडियो में दिखाई वीडियो में दिखाया जा रहा है। स्टैंडर्ड से पूरा सेलेक्ट हो जाएगा पूरा पैराग्राफ, और ब्लॉक एरिया से जितना दूर आप सेलेक्ट करेंगे उतना ही दूर सेलेक्ट होगा। जैसे कि दोबारा से वीडियो में दिखाया जा रहा है। एडिट पर जाएं, सिलेक्शन मोड और फिर ब्लॉक एरिया को सेलेक्ट करें और उस चीज़ को सेलेक्ट करते हुए नीचे की तरफ पॉइंटर को लेकर आएं। अपने लाइन को या पैराग्राफ को सेलेक्ट करते हुए पॉइंटर को नीचे की तरफ लेकर आएं। तो यह आपका सिलेक्शन मोड होता है। तो इस तरह से आप सिलेक्शन मोड का उपयोग कर सकते हैं। आइए अब चेंज विकल्प के बारे में सीखते हैं। क्या आप सभी जानते हैं कि चेंज से क्या होता है? चेंज की मदद से आप अपने डॉक्यूमेंट में किए हुए बदलाव को देख सकते हैं। उसमें अगर कोई यूज़र कोई चेंजेस करता है तो आप उसे देख सकते हैं और वह अलग फॉर्मेटिंग में दिखाई देता है। चेंज विकल्प आपके एमएस ऑफिस के ट्रैक चेंज की तरह काम करता है।
आइए अब वीडियो को देखकर सीखते हैं कि चेंज विकल्प का उपयोग कैसे करते हैं। आइए वीडियो को देखकर सीखते हैं कि चेंज विकल्प का उपयोग कैसे करते हैं। इसके लिए आप सभी अपने पॉइंटर को, जैसे कि आपको वीडियो में दिखाया जा रहा है, इसके लिए अपने पॉइंटर को एडिट विकल्प पे लेकर आएँ, चेंज ऑप्शन को सेलेक्ट कर लें, जैसे कि आपको वीडियो में दिखाया जा रहा है। उसके बाद कुछ टाइप करें। या फिर कुछ डेटा को डिलीट करें, जैसे कि वीडियो में दिखाया जा रहा है। तो वहाँ पे देखेंगे कि जो भी आप नया डेटा टाइप करेंगे या आप बैक स्पेस से डिलीट करेंगे, वहाँ पे कुछ शो हो जाएगा बीच में क्रॉस लाइन की तरह। फिर से दोबारा से एडिट पे जाएं, चेंज पर जाएं, शो को हाइड कर दें, जैसे कि आपको वीडियो में दिखाया जा रहा है। उससे क्या होगा कि आप जो भी चेंजेस करेंगे वो शो नहीं होगा। अगर शो पे टिक रहेगा तो जो भी डेटा आप चेंज करेंगे वह शो हो जाएगा। इस तरह से आप चेंज विकल्प का उपयोग कर सकते हैं। अगर चेंज पे जाके रिकॉर्ड को हाइड कर देते हैं तो आप डेटा को रिकॉर्ड नहीं कर सकते हैं जो भी आप चेंजेस करेंगे, जैसे कि आपको वीडियो में दिखाया जा रहा है। तो आप डेटा को रिकॉर्ड नहीं कर सकते हैं जो भी आप चेंजेस करेंगे, जैसे कि आपको वीडियो में दिखाया जा रहा है। आप डेटा को डिलीट करके देख लें, जैसे कि वीडियो में दिखाया जा रहा है। दोबारा से एडिट पे जाएं, चेंज पर क्लिक करें, फिर आप रिकॉर्ड पर क्लिक कर दें या पासवर्ड पे प्रोटेक्ट करना चाहते हैं प्रोटेक्ट पे क्लिक करें, पासवर्ड देना चाहते हैं पासवर्ड दे दें।
जैसे कि आपको वीडियो में दिखाया जा रहा है। पासवर्ड को कंफर्म करें, ओके पर क्लिक कर दें, चेंज पर जाएँ। अब तीनों चीज़ रिकॉर्ड है, प्रोटेक्ट है और सो अब इसे डिलीट करके देखें। जो भी आप बैक स्पेस से हटाएँगे वहाँ पे क्रॉस का साइन बीच में लाइन आ जाएगा सीधा, जैसे कि आपको वीडियो में दिखाया जा रहा है। रिकॉर्ड पे क्लिक करेंगे, पासवर्ड मांगेगा ये। यहाँ पे आपको पासवर्ड देना होगा, जैसे कि आपको वीडियो में दिखाया जा रहा है। पासवर्ड देने के बाद ओके पर क्लिक करें। एडिट मेनू बार के चेंज विकल्प का उपयोग कर सकते हैं। आइए अब एडिट मेनू के ऑटो टेक्स्ट ऑप्शन के बारे में सीखते हैं। क्या आप बता सकते हैं ऑटो टेक्स्ट से क्या होता है? ऑटो टेक्स्ट की मदद से आप किसी पैराग्राफ अथवा टेक्स्ट जिसे आप अपने काम में बार-बार उपयोग करते हैं उसे एक शॉर्टकट तरीके से इंसर्ट कर सकते हैं। आइए वीडियो को देखकर सीखते हैं कि ऑटो टेक्स्ट का उपयोग कैसे करते हैं। आइए वीडियो को देखकर सीखते हैं कि ऑटो टेक्स्ट विकल्प का उपयोग कैसे करते हैं। अब आइए इसके लिए वीडियो को देखते हैं। जैसे कि आप सभी को वीडियो में दिखाया जा रहा है, सबसे पहले आपको अपने लाइन, पैराग्राफ या टेक्स्ट जो भी आपने टाइप किया है उसे सेलेक्ट करना है। सेलेक्ट आप किसी भी विधि के द्वारा कर सकते हैं। सेलेक्ट करने के बाद अपने पॉइंटर को मेनू बार के एडिट विकल्प पे लेकर आएं। इस बॉक्स के अंदर ऑटो टेक्स्ट पर क्लिक करें। अब यहाँ पर एक बॉक्स आ जाएगा। अब यहाँ पे आपको इस बॉक्स के अंदर नेम के ठीक सामने आपको टाइप करना है जो भी टेक्स्ट टाइप करना चाहते हैं। मान लीजिए हमने यहाँ पे Computer Shiksha टाइप किया, उसके बाद उसके लिए शॉर्टकट हमने यहाँ पे सी एस टाइप कर दिया। फिर ऑटो टेक्स्ट पे क्लिक किया, यहाँ पे न्यू, उसके बाद फिर हम इंसर्ट पे क्लिक करेंगे।
जिससे कि अब आपका ये बॉक्स हट गया। अब हम नेक्स्ट लाइन में जाएँगे जहाँ भी हमें टाइप करना है, जैसे कि आपको वीडियो में दिखाया जा रहा है। अब हम यहाँ पे सी एस को टाइप करेंगे। एफ थ्री प्रेस करना है, जिससे कि सेम पैराग्राफ एक और आ जाएगा, जैसे कि आपको वीडियो में दिखाया जा रहा है। जैसे कि आप सभी जानते हैं, ऑटो टेक्स्ट की मदद से आप किसी पैराग्राफ अथवा टेक्स्ट जिसे आप अपने काम में बार-बार उपयोग करते हैं उसे एक शॉर्टकट तरीके से इंसर्ट करते हैं। स्क्रॉल करने के बाद आप फिर से अपने पॉइंटर को एडिट विकल्प पे लेकर आएं, जैसे कि आपको वीडियो में दिखाया जा रहा है। उसके बाद ऑटो टेक्स्ट विकल्प पे क्लिक कर दें। अब इस बॉक्स के अंदर आपने जो ऑटो टेक्स्ट पहले सेव किया था उसे सेलेक्ट करें, जैसे कि आपको वीडियो में दिखाया जा रहा है। फिर क्लोज पे क्लिक कर दें। फिर उसके बाद आप सी एस को टाइप करें, शॉर्टकट कमांड का प्रयोग करें, जैसे कि आपको वीडियो में दिखाया जा रहा है। तो इस तरह से आप ऑटो टेक्स्ट विकल्प का उपयोग कर सकते हैं। अगला ऑप्शन व्यू मेनू का है। आइए अब व्यू मेनू के फील्ड नेम विकल्प के बारे में सीखते हैं। क्या आप बता सकते हैं फील्ड नेम का उपयोग क्यों करते हैं? फील्ड नेम ऑप्शन एक ऐसा ऑप्शन है जिसकी मदद से आप फील्ड नेम और फील्ड कंटेंट को शो करता है। अगर आपने व्यू मेनू के फील्ड नेम विकल्प को सेलेक्ट नहीं किया है तो आप डेट टाइम इंसर्ट नहीं कर सकते हैं। इसकी जगह पर फील्ड नेम लिखा आएगा। आइए अब वीडियो को देखकर सीखते हैं फील्ड नेम का उपयोग कैसे करते हैं। आइए वीडियो को देखकर सीखते हैं कि फील्ड नेम का उपयोग कैसे करते हैं। इसके लिए आप सभी अपने पॉइंटर को, जैसे कि वीडियो में दिखाया जा रहा है, व्यू मेनू बार के ऑप्शन पे लेकर आएँ और उसके बाद फील्ड नेम्स लिखे हुए विकल्प पर क्लिक कर दें। इंसर्ट पे जाएं, फील्ड्स पर क्लिक करें, डेट पर क्लिक कर दें। जैसे कि देखें डेट फिक्स आ रहा है। दोबारा से जाएं, फील्ड्स पे जाएं, टाइम पर क्लिक कर दें। देखें अब टाइम फिक्स्ड आ रहा है क्योंकि हमने वहाँ पे फील्ड नेम दे रखा है।
दोबारा से आप व्यू पर जाएं, फील्ड नेम पर क्लिक करें। अब देखिए कि डेट और टाइम दोबारा से आ गया। इंसर्ट पे जाएं, फील्ड पर जाएं, डेट पेज नंबर पे क्लिक करें, देखें कि पेज नंबर आ जाएगा। व्यू पर जाएं, फील्ड नेम पर क्लिक कर दें। अब देखें वहाँ पे टेक्स्ट लिखा हुआ आ जाएगा। व्यू पे जाएं, फील्ड पर क्लिक कर दें, फील्ड नेम पे। अब देखें वहाँ पे पेज नंबर आ जाएगा। तो इस तरह से आप फील्ड नेम का उपयोग कर सकते हैं। आइए अब व्यू मेनू के फील्ड शेडिंग के विकल्प के बारे में सीखते हैं। फील्ड शेडिंग की मदद से आप फील्ड नेम जैसे कि डेट, टाइम, पेज नंबर और पेज काउंट इत्यादि शेडिंग को हटा सकते हैं और शेडिंग को लगा सकते हैं। आइए अब वीडियो की मदद से सीखते हैं फील्ड शेडिंग का उपयोग कैसे करते हैं। आइए अब वीडियो को देखकर सीखते हैं कि फील्ड शेडिंग विकल्प का उपयोग कैसे करते हैं। इसके लिए आप सभी, जैसे कि आपको वीडियो में दिखाया दिखाया जा रहा है, अपने पॉइंटर को व्यू मेनू बार पे लेकर जाएं, वहाँ पे फील्ड शेडिंग विकल्प को सेलेक्ट करें। जो भी आपने डेट टाइम इंसर्ट किया है उसको सेलेक्ट कर लें। व्यू पर जाएं, फील्ड शेडिंग पे क्लिक कर दें। अब देखिए कि जो भी आपने टेक्स्ट टाइप किया था या जो भी लाया था फील्ड नेम के द्वारा, उसके पीछे शेडिंग आ गया। इस तरह से आप फील्ड शेडिंग के द्वारा डेट, टाइम या जो भी फील्ड के नेम है उनके पीछे शेडिंग लगा सकते हैं। आइए अब साइड बार के बारे में सीखते हैं। क्या आप बता सकते हैं साइड बार क्या होता है और इसका उपयोग क्यों करते हैं? साइड बार किसी ऑप्शन के लिए एक शॉर्टकट की तरह काम करता है, क्योंकि जब आप कोई भी फॉर्मेटिंग अथवा क्लिप आर्ट का उपयोग करते हैं तो वह उस समय एक्टिव ऑप्शन की प्रॉपर्टी दिखाता है। आइए अब वीडियो की मदद से सीखें। आइए अब वीडियो को देखकर सीखते हैं कि साइड बार विकल्प का उपयोग कैसे करते हैं। इसके लिए आप सभी अपने पॉइंटर को।
व्यू विकल्प पे लेकर आए। उसके बाद साइड बार विकल्प पर क्लिक कर दें, जिससे देखें कि साइड का जो एक बॉक्स आ रहा था वो बॉक्स हाइड हो गया। इस तरह से आप साइड बार विकल्प का उपयोग कर सकते हैं। उसे लाना है, दोबारा से व्यू पे जाएँ, क्लिक करें, साइड बार पर क्लिक कर दें। अब यह बॉक्स फिर साइड में आ जाएगा। इस तरह से आप साइड बार विकल्प का उपयोग कर सकते हैं। इसको यहाँ से भी हाइड कर सकते हैं, जैसे कि आपको वीडियो में दिखाया जा रहा है। दोबारा से लाना हो फिर वहीं से आप इसे ला सकते हैं। तो इस तरह से आप साइड बार विकल्प को हाइड और अनहाइड कर सकते हैं। आज की क्लास यहीं पर समाप्त होती है। आप अपने फाइल को क्लोज करें और कंप्यूटर को शट डाउन करें। आज की क्लास में आपने एडिट कुछ विकल्पों के बारे में सीखा, जैसे कि selection mode, change, auto text, field name, field shading इत्यादि।